हेलो दोस्तों, आज हम जिस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं उसका नाम है Religare Enterprises लिमिटेड। और इस शेयर से रिलेटेड अगर मैं आपको बातें करूं तो आपको बताना चाहता हूं कि ब्रोकिंग से रिलेटेड ये शेयर है। ये अलग-अलग बिजनेस जैसे कि होम लोन में भी कंपनी काम करती हुई नजर आती है, आप यहाँ पर देखेंगे। इंश्योरेंस, ये हेल्थ इंश्योरेंस भी देती हुई नजर आती है। लगभग 11 लाख क्लाइंट है, 1275 लोकेशन में ये कंपनी प्रेजेंट है और लगभग यहाँ पर 400 सिटीज में यहाँ पर अवेलेबल है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें Religare Enterprises की तो और भी इससे रिलेटेड बातें करेंगे, जानेंगे कि हमें लेना चाहिए, बेचना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। एज वेल एज यहाँ पर हम और बातें करने वाले हैं कि इस शेयर को बनाने के पीछे का रीजन क्या है, तो वो भी हम आपको आपको बताएंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, लाइक करिएगा, COMMENT करिएगा, SHARE को जितना हो सके यहाँ पर रिसर्च करने की कोशिश करिएगा, सीखिएगा। सीखने के लिए वीडियो आपके साथ बनाई जाती है, सीखिए वहाँ पर से। एज वेल एज अगर किसी को कोर्स करना है तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें। Basics to advance stock market यहाँ पर सीखिए, जहाँ पर टेक्निकल, रिसर्च, फंडामेंटल, कब स्टॉक को लेना होता है, कब बेचना होता है, चार्ट को कैसे स्टडी करना पड़ता है कि चार्ट के भरोसे आप यहाँ पर अगर आपको फंडामेंटल भी नहीं आते तो भी आप यहाँ पर चार्ट को देख के पता कर सकते हो कि यहाँ पर हमें लेना चाहिए, यहाँ पर बेचना चाहिए। वो कोर्स ये है। और यहाँ पर साढ़े सत्रह हजार रुपये कोर्स की फीस है, थ्री मंथ्स की practical learning strategy use in stock market, online note सब कुछ यहाँ पर दिया जाएगा। और इसे करने के बाद दुनिया की किसी भी मार्केट में ट्रेडिंग, इन्वेस्टिंग, स्विंग ट्रेड जो करना है वो यहाँ पर आप कर सकते हो। दूसरा, आपको पता है हमारा WhatsApp group है, इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको बारह सौ रुपये पर मंथ देना पड़ेगा। उसमें अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपको डेली बेसिस पे मिला करेंगे। आप उनमें यहाँ पर अपने हिसाब से अपनी यहाँ पर बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन यहाँ पर भी नहीं है, सिंपली यहाँ पर अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो मैं यहाँ पर लेता हूँ, जो बेचता हूँ, ओके, यहाँ पर आपको पता चलती हुई नजर आएगी। वहाँ पर आप इन स्टॉक्स में अपनी हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं, पाँच परसेंट, चार परसेंट, नौ परसेंट, इस तरीके से ये शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं। दूसरा, अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, पचास लाख, एक करोड़, तो यहाँ पर इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में मिलके काम करो, पैसा आपको आपको दिखता हुआ नजर आएगा कि किस तरीके से पैसा बनता हुआ नजर आता है। Religare की बात कर रहे थे तो Religare की अगर हम बात करें तो आपको पता है यहाँ पर ये जो कंपनी है लेंडिंग के बिजनेस में भी है, ओके, होम लोन भी ये देती हुई नजर आती है, as well as SME loan provide करती हुई नजर आती है, हेल्थ इंश्योरेंस, अच्छा खासा कंपनी का काम है। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लो तो आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से काम कर रही है। यहाँ पर आपको ये बिजनेस मॉडल समझ में आता है या नहीं आता है वो पता चल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले चौवन सौ दस करोड़, मतलब यहाँ पर हम बात करें five thousand four ten crore rupees के आसपास की मार्केट कैप है, मतलब स्मॉल कैप कंपनी। और जब स्मॉल कैप की बात होती है तो याद रखिए थोड़ा सा आपको क्या देखना है, यहाँ पर रिस्क को भी देखना है कि यहाँ पर स्मॉल कैप है तो रिस्क भी ज़्यादा होगा, बट रिटर्न भी उसी हिसाब से यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आएंगे। 167 पे शेयर चल रहा है, दो सौ बाईस रुपए की यहाँ पर हम बात करें तो इंट्रेंसिक वैल्यू है जो कि एक शेयर की होनी चाहिए। 192 करोड़ रुपीस की, अ, 192 रुपीस इसका 52 वीक हाई है और 41% का यहाँ पर डेट दिखाई दे रहा होगा। बट याद रखिए ये किस में काम करती है, लोन से रिलेटेड काम है, तो यहाँ पर इसलिए यहाँ पर आप इसे कैलकुलेट मत करिएगा। आर ओ सी आर ओ ई हमें देखना नहीं है। और जहाँ स्मॉल कैप की बात कर रहा हूँ तो यहाँ देखिए कि शेयर कभी टॉप बनाया, टॉप बनाने के गिरावट हुई, ओके, इसलिए गिरती हुई चीज को यहाँ पर नहीं करना चाहिए। तो देखिए लगभग लगभग ये शेयर कितने सालों से, तो हम बात करें 16-17 सालों से यहाँ पर केवल गिरावट आई है। जिन्होंने यहाँ पर ले रखा है वो आज भी फंसे हुए हैं। और बट यहाँ पर अच्छी बात क्या है, अच्छी बात है स्टेजेस। यहाँ पर हम कोर्स में अच्छे से सिखाते हैं कि स्टेज 1 2 3 4 क्या होती है, बट यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा। यहाँ पर एक वीडियो भी बना रखी है, अगर मिलेगी तो आई बटन पे लिंक दे दूंगा लास्ट में, देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये स्टेज 4 थी पूरी और ये स्टेज 1 का कंसोलिडेशन से यहाँ पर निकलता हुआ नजर आ रहा है। तो मतलब क्या है, तो मतलब ये है यहाँ पर आपको एक बेहतरीन रिटर्न मिल मिल सकते हैं, ठीक है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, बट आगे हम बढ़ेंगे तो आपको पूरा एक आइडिया मिलता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ देखिए सबसे पहले कंपनी के नंबर्स, कंपनी के नंबर्स आप देखोगे तो लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इनका जो ब्रोकिंग बिजनेस है वो बढ़ रहा है, इनका जो होम लोन से रिलेटेड है वो बढ़ रहा है। ओके, आप यहाँ पर देख रहे होंगे लोग घर भी खरीद रहे हैं, यहाँ पर छोटे मोटे इंटरप्राइजेस के यहाँ ले लोग यहाँ पर लोन भी ले रहे हैं, as well as health insurance Covid के बाद लेते हुए नजर आ रहे हैं। इसके बाद ब्रोकिंग फर्म यहाँ पर स्टॉक मार्केट किस तरीके से बढ़ रहा है वो भी पता है। तो जब सब चीज बढ़ रही है सबका फायदा इन्हें इस कंपनी को होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं 1400 करोड़ रुपए का हाईएस्ट एवर सेल्स है। ओके, दो सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है जो कि अभी तक नहीं आया। इसके अलावा यहाँ पर 3517 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, बट इसे हम यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखिए और नेट इनकम थोड़ी अदर इनकम इनकी ज़्यादा आती हुई दिखाई दी है, इस वजह से ज़्यादा प्रॉफिट दिखाई रहा है, ईपीएस ज़्यादा दिखा रहा है, बट यहाँ पर इसे छोड़ दीजिए। आप यहाँ तक भी कैलकुलेट करोगे ना, यहाँ तक भी देखोगे कि इनका मार्जिन जो 13% था वो 18 हो गया। ओके, यहाँ पर देखिए 12% था वो 18 हो गया। तो मतलब चीज़ें क्या है, यहाँ पर भी इतना भी देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि चीज़ें यहाँ पर अच्छी होती हुई नजर आ रही है। दूसरा, ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस देखिए, जो डल था वो दोबारा बैक टू बिजनेस होता हुआ नजर आ रहा है। एज वेल एज यहाँ देखिए जो कंपनी लगातार घाटा दिखा रही थी, पहली बार यहाँ पर काफी सालों बाद यहाँ पर आप देखोगे तो प्रॉफिट में आती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा रिजर्व्स, कंपनी का रिजर्व्स है, बोरोइंग मैं बता चुका हूँ, ठीक है। देखिए घाटे से ओके जो नेगेटिव रिजर्व्स थे वो पॉजिटिव रिजर्व्स में चेंज हो गए हैं। जो बोरोइंग यहाँ पर कंपनी की बीस बीस हजार करोड़ की होती थी वो 841 करोड़ की हो गई है। तो इससे समझ में क्या आ रहा है, इससे समझ में आ रहा है कि कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, कंपनी के जो फाइनेंस है, ओके, वो यहाँ पर चेंज हो रहे हैं। जो कंपनी के फाइनेंशियल्स चेंज हो रहे हैं तो इस चार्ट पैटर्न को भी चेंज होना ही होना है। इस चीज को भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ देखिए 5,000 करोड़ रुपए के आसपास की इन्वेस्टमेंट, तो कंपनी के पास देखिए क्या है, कंपनी 5400 करोड़ की कंपनी है। इसमें देखिए सत्रह सौ यहाँ पर अगर एक हज़ार करोड़ भी देख ले बोरोइंग वगैरह हटा के, तो फिर भी एक हज़ार करोड़ ये, पाँच हज़ार करोड़ ये, तो यहाँ पर देखिए शेयर प्राइस क्या है, अच्छा नजर आता है। कैश भी पड़ा हुआ है आठ सौ करोड़ रुपए के आसपास और बोरोइंग कम कर दिया। मुझे तो ये अच्छा लगा कि यहाँ पर कंपनी ने बोरोइंग कम कर दी है। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कंपनी का जो डेट है, जो अभी तक देखिए दो सौ दो सौ करोड़ रुपए जा रहा था, ठीक है, क्वार्टरली बेसिस पे, अब केवल उनतीस करोड़, ठीक है। और यहाँ पर देखिए इसका प्रॉफिट क्या होगा, इसका प्रॉफिट ये होगा कि नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आएगा। यहाँ देखिए कंपनी साढ़े सात सौ साढ़े सात सौ करोड़ रुपए यहाँ पर बोरोइंग में दे रही थी, अब बोरोइंग कम हो गई है, अब इतना बोरोइंग यहाँ पर कंपनी को पे नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए कंपनी का कैश फ्लो पॉजिटिव है ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, ये सबसे पॉजिटिव बात है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे तो F I eighteen point three percent, D I I जो लगातार हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं seven point four two percent, public seventy four percent, okay. यहाँ पर और चीजें देखोगे 74 में भी यहाँ पर कुछ लोगों ने यहाँ पर अच्छी खासी हिस्सेदारी इस यहाँ पर लेके रख रखी है, तो यहाँ पर इस चीज को हल्के में मत लीजिएगा। आशीष कचोलिया भी कभी इस शेयर में यहाँ पर शामिल थे, मुकुल अग्रवाल सर ने भी यहाँ पर कभी इस शेयर को लिया हुआ था, ठीक है, बट वो यहाँ पर बेच के निकल गए क्योंकि शेयर उस तरीके से बिहेव नहीं किया, बट शायद इस बार बिहेव कर सकता है। इस चीज को हमेशा हमें याद, याद रखना है। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, इन नंबरों को नोट कर लीजिएगा, कोर्स की डिटेल्स ले लीजिए, WhatsApp group में ऐड हुई है, और अगर हमारे साथ काम करना चाहते हैं, हमसे काम कराना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इन नंबरों पर केवल कॉन्टैक्ट करना है, बात करेंगे, डिसाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए Religare Enterprises, Religare Enterprises को अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको कुछ फेर बदलाव होते हुए दिखाई देंगे। क्या बदलाव होते हुए दिखाई देंगे कि शेयर यहाँ पर स्टेज टू के बाद स्टेज वन का यहाँ पर टू का कंसोलिडेशन थोड़ा सा, ओके, और जो ये कंसोलिडेशन होते हैं थोड़े बहुत टाइम के होते हैं। और इसके बाद यहाँ पर मुझे चार्ट में यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, मुझे यहाँ पर चार्ट में एक तेजी नजर आती है, जो सबसे पहले अगर ये लाइन को जैसे ही क्रॉस किया इसने, ठीक है, यहाँ पर एक तेजी होगी जो कि इस शेयर को कहाँ लेके जाएगी, जो कि इस शेयर को यहाँ तक लेके जाती हुई दिखाई देती है। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर एक तेजी होती हुई दिखाई दे रही है एक सौ मतलब वन नाइनटी नाइन के आसपास की, जो कि फिफ्टी टू वीक हाई भी है, ठीक है। और उसके बाद जैसे ही ये शेयर इस पर्टिकुलर एरिया से निकलेगा तो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न यहाँ पर दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ से जैसे ही निकला, शायद अभी निकले, हो सकता है कि यहाँ पर एक दो महीने या तीन महीने का टाइम ले ले उसके बाद निकले, बट जैसे ही यहाँ से निकलेगा, जो कि इस बार निकलेगा, जरूर निकलेगा, तो यहाँ पर ये टार, ये टारगेट फिर दो सौ साठ रुपए के, फिर ये वाले टारगेट और ये टारगेट, ये सारे टारगेट आते हुए दिखाई देंगे। यहाँ पर अगर आप मैं यहाँ से देखता हूँ अपसाइड, तो मुझे यहाँ से एक बेहतरीन अपसाइड नजर आती है, कितने परसेंट की, तीन सौ परसेंट तक की अपसाइड नजर आती है। बट बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और यहाँ पर चीज़ों को देखिए, आपको खुद समझ में आएगा कि यहाँ पर हमें चीज़ें लेनी चाहिए या बेचनी चाहिए। काफ़ी लोग यहाँ पर लेके बैठे हुए हैं, डी I S हिस्सेदारी बढ़ा रही है, ये सारी पॉजिटिव फिगरें है, ओके। और यहाँ पर आप फिगर्स है, तो यहाँ पर आप देखिएगा आपको चीज़ें यहाँ पर खुद ही समझ में आएगी। मेरे को यहाँ पर चीज़ें समझ में आ रही है, ओके। और मैंने यहाँ पर आज थोड़ी सी क्वांटिटी बाई करी है, बट अगर ऊपर जाएगा तो और यहाँ पर बाई करते हुए नजर आएंगे। ब्रेकआउट होगा तो और बाई करेंगे। यहाँ पर चीज़ें अच्छी नजर आती है और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SBSCRIBE करिएगा, ओके, बेल आइकन को हिट करिएगा ताकि आपको चीज़ें मिलती रहे। So thank you so much, God bless.